Okay, hi everyone, welcome to Testbook super coaching platform. उम्मीद करते हैं कि आप लोग ठीक होगे और अपनी प्रिपरेशन को काफ़ी अच्छे से करोगे। तो गाइज आज के इस Tricks ka Khazana episode number eight के अंदर हम बात करने वाले हैं Organometallic Chemistry के एक बहुत important concept that is called as the D M G rule, है ना। बहुत सारे एस्पिरेंट D M G rule को जानते भी होंगे और बहुत सारे एस्पिरेंट नहीं भी जानते होंगे, बट ये इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि आपको रिएक्शंस के अंदर डायरेक्टली पूछ लिया जाता है और फोर मार्क्स के लिए, सबसे अच्छी बात है कि फोर मार्क्स के लिए पूछ लिया जाता है। तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो भी हम देखेंगे और कैसे पूछे जाते हैं वो भी हम बात करेंगे। तो आज का जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फोर मार्क टॉपिक्स है। This is called as the D M G rule, Davis Mangos and Green rule बोला जाता है इसको, D M G rule. तो D M G rule कब यूज करना है ये भी हम बात करेंगे, क्या Tricks एप्लीकेबल होगी D M G rule के लिए ये भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप सभी एस्पिरेंट सेशन को लाइक कर दीजिए, अपनी प्रेजेंटी कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करें कि सर मैं प्रेजेंट हूँ, मैं ऑनेस्टली आपके लेक्चर को देख रहा हूँ और मैं आंसर भी कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये इस सेशन, इस टेलीग्राम के ऊपर आपको Nadeem sir dash testbook पर आपको डेली सेशन की जो पीडीएफ मिलते रहती है, वहाँ पे नोट्स, क्विज, जो भी मॉक टेस्ट होते हैं उनकी सबकी पीडीएफ आपको मिलती है। तो इसको ज्वाइन कर लीजिएगा और जो भी क्वेश्चंस अगर आपको आते हैं तो आप वहाँ पे पुट भी कर सकते हो और मुझे पूछ भी सकते हो, जिससे मैं आपके आंसर भी करूँगा, ठीक है। तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा Nadeem sir testbook पर। चलिए, तो D M G rule पे किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं बच्चों, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको D M G rule पे बनाए जाते हैं। चलो पहले आपका नॉलेज हम देखते हैं कि आप लोग किस टाइप से आंसर करते हो, ठीक है। और फिर मैं Tricks बता दूंगा क्योंकि अपने पास कम टाइम है और कम टाइम में हमें अभी Tricks और शॉर्ट में कॉन्सेप्ट को समझना है, ठीक है। और बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। तो चलिए एक मिनट का समय है आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो क्वेश्चंस को रीड करिए सबसे पहले प्रॉपरली कि most preferable site for the nucleophilic attack of this compound, nucleophilic attack कौन से साइट पर आप करोगे, कौन से ओलिफिन पे आप करोगे, है ना, कौन से ओलिफिन सिस्टम के ऊपर आप कर सकते हो। जरूर कमेंट बॉक्स में अपना आंसर को पुट करें, जिससे आपको और ज़्यादा नॉलेज बढ़ेगा आपका। और ये आपको ना दो तीन मॉलिक्यूल दे देगा और वो बोलेगा कि बताइए करेक्ट कौन सा है। एक तो इस टाइप से क्वेश्चन बनेगा और एक दो तीन मॉलिक्यूल देकर करेक्ट आंसर पूछ लेगा कि अटैक करे बाद प्रोडक्ट क्या मिल रहा है, ये भी पूछा जा सकता है। तो चलो उनकी बात करेंगे, बट बट पहले आप अपने नॉलेज को ज़रूर अप्लाई करें कि आपने जो पढ़ा है न्यूक्लियोफिलिक अटैक के बारे में वो सही है या नहीं।
चलिए, good good, very good, good बच्चा, very good. Put your comment, put your comment, और फिर आपने कॉन्सेप्ट को ज़रूर चेक करिए, ठीक है। चलिए, तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं तो यहाँ पे हम यूज करते हैं D M G rule, nucleophilic attack of the Pauling system, nucleophilic attack of the Pauling system, वहां पे हम यूज करते हैं D, Davies Mangoes and Green rule. किसके लिए यूज होता है? न्यूक्लियोफिलिक अटैक के लिए यूज होता है। जहां पे भी न्यूक्लियोफिलिक अटैक की बात होती है और nucleophilic attack of Pauling system, Pauling system, Pauling system के ऊपर न्यूक्लियोफिलिक अटैक की बात की जाती है। तो इसके दो तीन रूल हैं जिसको जो हमें समझना है। पहला रूल देखिए, पहला रूल क्या कहता है? डीएमजी का पहला रूल कहता है, rule number one, rule number one कि even Pauling is faster than odd Pauling, even is faster than odd. ये क्या कहता है बच्चा? Even is faster than odd, even is faster than odd. तो जो इवन पॉलिन्स है आपके पास और एक ऑड पॉलिन्स है, तो इवन पे अटैक करेगा। जैसे ये आपका फेरोसिन है, F E attach to C P, एक साइड में हेप्टासिटी 5 है और एक साइड में हेप्टासिटी 6 है मान के चलते हैं, ठीक है। और इस कॉम्प्लेक्स पे चार्ज आ रहा है plus one because eighteen electron complex, और यहाँ पे आपको न्यूक्लियोफाइल दिया है, एनी न्यूक्लियोफाइल, ठीक है, यानी आपने आर निगेटिव ले लिया है या एच निगेटिव ले लिया है, ये आपके क्या होते हैं nucleophile, N A B H four, phenyl lithium, Grignard reagents, आपने जो भी लिया है, ठीक है, तो न्यूक्लियोफाइल लिया है। तो न्यूक्लियोफाइलिक अटैक कहाँ पे होगा? अब ये एक, ये है ई ऑड नंबर और यह है ई वन, और ये कह रहा है E one is faster than odd, तो अटैक कहाँ पे होगा भाई? ई वन पे अटैक होगा। एंड हेप्टासिटी जो है 6 वो डिक्रीज हो जाएगी एक्स से, और hapticity decrease by one, hapticity decrease by one, तो यानी six is converted into the five, six is converted the five, ठीक है। अगर हाइड्राइड अटैक हो रहा है तो हाइड्रोजन आ जाएगा, आर का अटैक हो रहा था आर ग्रुप आ जाएगा, ध्यान रखिए। बट हेप्टासिटी क्या होगी यहाँ पे 5 हो गई है, यहाँ पे 5, and 18 electron complex are remaining 18 electron. इसे कहते हैं पहला रूल कि even is faster than odd, even is faster than odd, ठीक है। बाकी आपने करना, मैं यहाँ पे लिख के दे देता हूँ N A O M E, ये आपने कर लेना, ठीक है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। ये second sodium amide N H two, ठीक है, ये आपने कर देना, ये भी है। तो कहाँ पे अटैक होगा, ऑड पे होगा या इवन पे होगा, आपको अटैक करके बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है। तो पहला रूल हमने समझ लिया। रूल नंबर सेकंड पे जाते हैं। रूल नंबर सेकंड, रूल नंबर सेकंड क्या कहता है आपको कि आपके पास दो सिस्टम है, एक साइक्लिक है और एक असाइक्लिक है। If your complex that containing two types of the polyene or two types of the alkene, one is the cyclic और other is the acyclic. तो acyclic is faster than cyclic. ये क्या कह रहा है? Acyclic is faster than cyclic. Acyclic is faster than cyclic. Even is faster than odd, acyclic is faster than cyclic. For example, सोचिए, अच्छे समझ लीजिएगा, ठीक है। ये आपका सिस्टम है Fe attach to Cp then attach to olefin, यहाँ पे आपके पास कार्बोनिल है, इस पर चार्ज पॉजिटिव आ रहा है, और यहाँ पे आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया है, आर एम जी एक्स आपने लिया है। अब न्यूक्लियोफिलिक अटैक यहाँ पे आपके पास है ऑड और साइक्लिक है, और इवन इवन असाइक्लिक है, तो न्यूक्लियोफिलिक जो अटैक होगा वो कहाँ पे होगा भाई? इवन के ऊपर होगा। Even, even is faster than odd, acyclic is faster than cyclic. Even is faster than odd, acyclic is faster than cyclic, and the formation of this type, formation of this type, ये आपका फॉर्मेशन हो जाएगा। और ध्यान में रखिएगा ओलिफिन और कार्बोनिल पे, ओलिफिन पे अटैक मोर प्रेफर होगा as compare to the carbonyl, but complex 18 electron complex are remaining 18 electron, 18 electron complex are remaining 18 electrons. So if your complex that containing two types of the ring, one is the cyclic or other one is the acyclic. Acyclic is always faster than cyclic. Acyclic is always faster than cyclic, and that is called as the second rule. Second rule. दो ही तो रूल है, दो ही तो रूल है, दो ही रूल है, या दो रूल को आपको अप्लाई करना है। Even is faster than odd, acyclic is faster than cyclic, right. और उसी की बेस पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। हमारा कॉन्सेप्ट क्या था कि इवन फास्टर देन ऑड और असाइक्लिक फास्टर देन साइक्लिक। बस इतना भी अगर आपको याद है ये तो ये Tricks हो गई आपकी। कॉन्सेप्ट भी हमने देखा है और Tricks भी हम देख रहे हैं। तो न्यूक्लियोफिलिक अटैक यहाँ पे क्या बोल रहा है कि न्यूक्लियोफिलिक अटैक, अभी देखो इसकी हेप्टासिटी आ गई है सिक्स ई वन है, इसकी हेप्टासिटी आ रही है फोर ई वन है, इसकी हेप्टासिटी आ रही है थ्री। अब ये साइक्लिक है और ये असाइक्लिक है, but acyclic is always faster than cyclic. अब ये, ये भी असाइक्लिक है, ये भी असाइक्लिक है, तो अब न्यूक्लियोफिलिक अटैक कहाँ पे होगा? ई वन पे होगा। ई वन और असाइक्लिक, ई वन और असाइक्लिक यानी बी पर अटैक होगा। तो जो भी न्यूक्लियोफिल, न्यूक्लियोफाइल होगा, जो भी आप ग्रिग्नार्ड लो, फिनिल लिथियम लो, तो ये अटैक करेगा यहाँ पे। और hapticity decrease by one, hapticity क्या हो जाएगी आपकी डिक्रीज, मोलिब्डेनियम अटैच टू, ये जैसे कि वैसा आ जाएगा, ठीक है। हेप्टासिटी आपकी देख लीजिए decrease by one, decrease by one, तो यहाँ पे फोर थी और थ्री हो जाएगी। जो भी अटैच करूँगी, न्यूक्लियोफाइल है तो आपने एन न्यूक्लियोफाइल ही ले लीजिए, कोई भी लो।
ठीक है, और ये जैसे कि वैसा आपका है, ये जैसे कि वैसा, तो ये भी हेप्टासिटी 3 हो गई है, ये भी हेप्टासिटी 3 हो गई है, but 18 electron complex are remaining. ये भी 18 इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स था, ठीक है, ए, सिक्स, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और फोर आपके कितने हो रहे हैं 16, ठीक है, और ये three nineteen, nineteen minus one is the minus one यानी प्लस चार्ज है, तो माइनस वन कर दोगे 18 इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स। और ये भी देखोगे आप सिक्स, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और थ्री आपके कितने हो गए आपके 15, 15 और 3 आपके 18 इलेक्ट्रॉन्स। तो कौन सा अटैक कहाँ पे अटैक हो रहा है, बी पे अटैक हो रहा है, तो आंसर आ जाएगा बी। तो कितना सिंपल है बच्चों, बहुत ज़्यादा सिंपल है कि E one is faster than odd, acyclic is faster than cyclic, E one is faster than odd, acyclic is faster than cyclic, ठीक है। चलिए तो मैं आपको एक क्वेश्चन दे देता हूँ, आपको क्वेश्चन दे देता हूँ। यहाँ पे देखिए आपने लिया है F E C O by two, यहाँ पे आपने लिया हेप्टासिटी, क्वेश्चन है ये आपका होमवर्क है, ठीक है, hapticity five C P, and this इस कॉम्प्लेक्स पे negative charge that is called as the metalate, metalate, this metalate, this metalate reactions with, this metalate reaction with the allylic bromide, allylic bromide formation of A, formation of A, allylic bromide formation of A, this A for the reactions with acid, H positive यानी एसिड है, तो फॉर्मेशन ऑफ बी होगा, और इस फॉर्मेशन ऑफ बी पर हम रिएक्शन करेंगे न्यूक्लियोफाइल की। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आर एम जी, यानी D M G rule apply करना है। यहाँ पे क्या यूज कर, यूज करना है, D M G, उसके हिसाब से आंसर करिएगा, D M G rule applicable है, बट प्रोडक्ट जरूर निकालना, तो आपको क्या मिल जाएगा सी। तो आपको बताना है कि ए बी और सी क्या होगी, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और अपकमिंग का गेसिंग क्वेश्चन है मेरे। तो ये चीज़ें हम स्टार्टिंग में पढ़ ही रहे हैं, हर Tricks में मैं आपको कुछ ना कुछ देते जा रहा हूँ, बट ये यहाँ से यहाँ पे बोलते हैं हम nucleophilic attack of the olefin, कि यहाँ पे क्या बन रहा होगा, ओलिफिन बन रहा होगा, और उस ओलिफिन पे आप न्यूक्लियोफिलिक अटैक करें। बट ए बी आपका 18 इलेक्ट्रॉन्स है, बी भी आपका 18 इलेक्ट्रॉन्स है और सी भी आपका 18 इलेक्ट्रॉन्स है। चलो ये एक हिंट दे देता हूँ कि जो बी है उसमें हेप्टासिटी 2 बनेगी। एक हिंट दे दे रहा हूँ कि जो बी है उसमें जो ओलिफिन होगा उसका हेप्टासिटी 2 होगा, ये आपके लिए हिंट है, तो इसको ज़रूर नोट करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करिएगा कि आपके पास जो इवन बन रहा है एक और एक ऑड बन रहा है तो कहाँ पे अटैक हो रहा है और what will be the final product. तो इस टाइप के 4 मार्क के क्वेश्चन आपको अपकमिंग examination में बनाए जाएंगे और बहुत इंटरेस्टिंग है D M G rule और उस पर फोर फोर मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपके examination में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसका बेनिफिट उठा रहे होगे, Tricks ka Khazana का बेनिफिट उठा रहे होगे, ठीक है।
बच्चों, जो एस्पिरेंट चाहे दिसंबर के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आने वाले दिसंबर के लिए या जून या मैं गेट के लिए, एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर उनको जून दिसंबर ये सारी चीज़ें मिल रही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है बच्चों, यहाँ पे कोड यूज़ करना है नदीम। जब भी आप कोई कोर्स परचेस कर रहे हो तो वहाँ पे नदीम यूज़ करेंगे तो आप 25% लेस हो जाएगा। कैसे परचेस करना है थोड़ा मैं बता देता हूँ। क्वालिटी ऑफ कंटेंट के लिए ऑब्वियसली अभी से प्रिपरेशन करना है आपको, है ना, अभी से प्रिपरेशन करना है। तो अभी से प्रिपरेशन करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑफर का बेनिफिट उठा लीजिए जल्द से जल्द, क्योंकि चले जाएगा तो फिर बाद में आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसका बेनिफिट ज़रूर उठा, उठा लीजिएगा, ठीक है। और इस सेशन की पीडीएफ मैं यहाँ पे अवेल करवा के दे दूंगा आपको, ठीक है। इस सेशन की पीडीएफ जो बच्चों मैं यहाँ पे अवेल करवा के दे दूंगा आपको, ठीक है। और जो भी इंफॉर्मेशन अगर आपको कोर्स परचेस है या फीस के रिगार्डिंग है तो आप यहाँ पे मुझे फीस पूछ सकते हैं, या कोई भी आपको डाउट्स आ रहा है अबाउट प्रिपरेशन के हिसाब से तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हैं। डेली सेशन की पीडीएफ यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ, स्कैन स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। फ्री मास्टर क्लास भी आप ज्वाइन कर सकते हो। आपको लगता है कि भाई क्वालिटी ऑफ कंटेंट वाला काम चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो आप फ्री मास्टर क्लास में आके भी देख सकते हो कि आप टीचर आपको कैसे वहाँ पे पढ़ाते हैं, ऐप के अंदर कैसे पढ़ाते हैं। यूट्यूब पे तो आप देखती हो बट ऐप पे कैसे पढ़ाते हैं। बट मैं कहता हूँ कि बिल्कुल भी आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप दिसंबर को टारगेट कर रहे हैं तो अभी से आपको करना है। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करें कि कौन कितने एस्पिरेंट है जो दिसंबर को टारगेट कर रहे हैं और कितने एस्पिरेंट है जो जून को टारगेट कर रहे हैं। ये कमेंट बॉक्स में अपना हैंड राइज करके प्रेजेंट करके ज़रूर पुट करिएगा, ठीक है। और होमवर्क का आंसर ज़रूर करिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि ये सेशन आप सभी एस्पिरेंट के लिए अच्छा रहा और आने वाले examination में आपको यहाँ से फोर मार्क्स ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। Thank you so much, happy learning.